मुश्किल क्या होता है और जो सबसे स्टैंडर्ड जो है, जो अच्छा लगता है वो क्या होता है? तुम्हें देखकर लग रहा है कि तुम सुबह से उदास हो। You seem to have been sad since morning. ये इसे कहते हैं एकदम बेहतरीन वाला। तो ये सीखिए, वो भी सही है, ये भी अट्रैक्टिव है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है? सामने मतलब जो सब्जेक्ट है उसको उठा लो, यू है, आई है, वी है, दे है, जो भी उठा लो। तो हमने सब्जेक्ट रखा। अब ये प्रेजेंट टाइम है, प्रेजेंट टाइम में देखकर लग रहा है तो भाई I we you they plural है तो सीम होगा, you seem. अगर वो थर्ड पर्सन सिंगुलर है, he she it third person singular है तो सीम्स हो जाएगा। तो आपके पास सीम और सीम्स है। अगर मैं पास्ट लगाऊं कि तुम्हें देखकर लग रहा था तो मैं सीम्ड कर दूंगा। तो हमारे पास तीन ही तो है, सीम, सीम्स, सीम्ड। समझ रहे हैं? ये हो गया subject plus seem, seems, seemed. अब हमें यहां पर क्या लगाना है? टाइम है ना, दो साल से पांच साल से, तो हम टू लगाएंगे। अब इस टू के बगल में हम बी नहीं लगा सकते हैं। हमें क्या करना है, बहुत ध्यान से देखिएगा इस, हमें इसको मतलब पास्ट में ले जाना है कि उस समय से लेकर अब तक तुम उदास हो। अब हम क्या करेंगे, पास्ट में जाने के लिए हमें इसके बगल में हैव लगाना होगा। ये जो टू है ना, ये जो ये टू प्रेपोजिशन नहीं है, ये infinitive वाला जो टू है, इसके बगल में बेस फॉर्म आता है। अब हम डायरेक्ट बीन कैसे लगाएं? बीन तो थर्ड फॉर्म हो गया। हम क्या करेंगे, जो हैव है, एक हैव हम लगाएंगे, उस हैव के बगल में हम थर्ड फॉर्म लगाएंगे, बी का थर्ड फॉर्म, बी मतलब होना, स्टेट ऑफ बीइंग, उसका थर्ड फॉर्म, तो बीन हो जाएगा। तो हमें टू have been करना होगा, यानी कि जो टू के बगल में हैव है तो चाहिए ही चाहिए। अगर पास्ट में जाना है इस हैव का सहारा लेके जाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ये हैव लगाएंगे तो हैव अपने बगल में थर्ड फॉर्म तो ले लेगा, लेकिन बेचारा टू अपने बगल में थर्ड फॉर्म नहीं लेगा, ये तो अपने बगल में बेस फॉर्म लेगा। तो हमने हैव लगा दिया जो कि एक बेस फॉर्म है। अब ये हैव अपने बगल में तो थर्ड फॉर्म ले सकता है ना, तो to have been, to have been state of being के लिए। यही जब पोजीशन हम सीखेंगे तो टू हैव हैड भी हो सकता है, आएगा वो वक्त। तो अब हमारे पास टू बी टू बी नहीं है, जो उस दिन हमने सीखा था ना कि टू बी टू बी, अब टू बी टू बी नहीं है। अब आपको क्या करना है, टू have been, पूरा इतना बोलना है, to have been, to have been, to have been. याद रखिए ही she it आए तब भी हैज बीन नहीं करना है, वो टू अपने बगल में बेस फॉर्म लेगा जो कि हैव है, वो हैज नहीं हो सकता है, वो हैड नहीं हो सकता है, एकदम ख्याल रखें। तो गलती से आप ये मत बोलेगा कि she seems to has been, ना जी ना, गलत है। क्या होगा, she seems to have been, you seem to have been, I seem to have been. दुनिया का कोई सब्जेक्ट आ जाए वो to have been, to has been नहीं हो सकता है, टू हैड बीन नहीं हो सकता है, एकदम बैठा लीजिए दिमाग में, to have been, to have been, to have been. Clear है? अब उसके बाद आप नाउन लगाइए, एडजेक्टिव लगाइए, प्रेपोजिशनल फ्रेज लगाइए, और तब आप लगाइए फॉर या सिंस और वो टाइम दिखाइए। जैसे तुम्हें देखकर लग रहा है कि तुम सुबह से उदास हो, you seem to have been sad since morning.
देख लीजिए आराम से। You seem to have been sad since morning. क्या गलत हो सकता है अगर मैं कहता हूं you seem to be sad since morning? अगर मैं seem to be to be कर रहा हूं, टू बी सैड, तो मेरा कोई हक नहीं बनता है कि मैं टू बी वाले में फॉर और सिंस का इस्तेमाल करूं। इस फॉर और सिंस के चक्कर में टू बी नहीं चलेगा बॉस। अगर फॉर सिंस लगाना है तो टू बी हटाना है, टू हैव बीन दिखाना है, समझ रहे हैं? तो दिमाग में बैठा लीजिए कि एकदम अगर मुझे since फॉर लगाना है, since फॉर लगाना है तो टू बी नहीं, to have been, to have been, to have been, to have been. तुम्हें देखकर लग रहा है कि तुम दो साल से इस प्रोफेशन में हो। You seem to have been, to have been in this profession for two years. तुम्हें देखकर लग रहा है कि तुम आधे घंटे से अपसेट हो। You seem to have been upset for half an hour. उसे देखकर लग रहा है कि वो दो साल से परेशान है, डिस्टर्ब्ड है। उसे देखकर लग रहा है। अगर वो मेल है तो मैं उसे ही करके बोलूंगा कि he seems to have been disturbed. Adjective है ये, कभी पैसिव वैसिव के चक्कर में चले जाओ, एडजेक्टिव है disturbed. He seems to have been disturbed दो साल से, फॉर टू इयर्स। फर्क आपके आंखों के सामने है। तो हम कब बोलेंगे टू बी सैड, कब बोलेंगे टू हैव बीन सैड? एक और फैसला कीजिए, मैं दोनों का डिफरेंस आपको दिखाता हूं। तुम्हें देखकर लग रहा है कि तुम उदास हो, कोई टाइम नहीं है, you seem to be sad. अब तुम्हें देख के लग रहा है कि तुम सुबह से उदास हो, you seem to have been sad since morning. Difference, ठीक है जी। उसे देखकर लग रहा है कि वो, अम, एक टीचर है, she seems to be a teacher, कोई टाइम नहीं है। उसे देखकर लग रहा है कि वो दस साल से एक टीचर है, she seems to have been a teacher for ten years. Difference समझ में आ रहा है? क्लियर है? ओके।